नमस्कार साथियों, और आप सभी का Literature Lovers में बहुत बहुत स्वागत। मैं हूं ए के राजवीर और आज आपके लिए जो मैं वीडियो लेकर आया हूं, इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए डिस्कस करने वाला हूं syllabus, यानी MP Grade 1 का syllabus. और इस syllabus को मैं डिटेल में आपको बताने की कोशिश करूंगा। साथ में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि किस सोर्स, किन सोर्सेज से आप पढ़ सकते हैं, यानी अपनी तैयारी को कर सकते हैं, और कौन से वो सोर्सेज होंगे जो आपके लिए हेल्पफुल होंगे। यानी MP Grade 1 इसकी पूरी तैयारी का एक रोड मैप मैं आपको बताने आया हूं विद syllabus, और इवन आपको अपने कोर्स के बारे में भी जानकारी प्रोवाइड करूंगा। तो अगर आप MP Grade 1 के लिए तैयारी करने वाले हैं या कर रहे हैं या सोच रहे हैं, तो देन आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल होने वाला है। देखिए, सबसे पहले मैं आपसे बात कर लूं कि जो MP Grade 1 का जो syllabus है, तो उसे दो पार्ट्स में बेसिकली डिवाइड किया गया है। दो पार्ट्स में आपको मिलने वाला है ये syllabus. कौन कौन से पार्ट्स हैं, तो यानी कि एक Part-A है और एक है Part-B। Part-A में क्या है और Part-B में क्या है, इसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी दे देता हूं। देखिए, Part-A में आपको मिलने वाला है ग्रामर वाला पार्ट, यानी कि जो लैंग्वेज वाला पार्ट मिलता है, तो यानी पूरा का पूरा ये ग्रामर वाला पार्ट आपको मिलने वाला है पार्ट 1 में, यानी Part-A में ग्रामर का पार्ट है। ग्रामर में अगर देखा जाए बेसिकली तो लगभग लगभग कंप्लीट जो इंटरमीडिएट लेवल तक आप लोग ग्रामर पढ़ते हैं, तो उतनी ग्रामर आपके syllabus में प्रोवाइड की गई है, यानी कि उतनी पढ़ने की आपको जरूरत पड़ने वाली है। जैसे अगर आप देखें यूज ऑफ आर्टिकल, मतलब आर्टिकल आपको पढ़ना है, प्रीपोजिशंस पढ़ना है, conjunctions पढ़ना है, वर्ब, modals, एडवर्ब पढ़ना है आपको, tenses पढ़ने की जरूरत है आपको। तो ये देखिए आपका पूरा पार्ट हो गया। इसके बाद आपको finite non finite clauses के बारे में और determiners के बारे में, Prefix और Suffix के बारे में पढ़ना है, और number यानी कि जो आपका number है, नाउन, जो number सिस्टम है, यानी कि number सिस्टम का मतलब कि कौन सा आपका केस है ऑल होगा। इसके बाद Gender के बारे में आपको पढ़ना होगा, Pronouns के बारे में भी पढ़ने की जरूरत आपको पड़ेगी। यानी पूरा का पूरा पार्ट्स ऑफ स्पीच आपके लिए शामिल किया गया है और कंप्लीट पार्ट को यहां पर syllabus में जो है रखा गया है। कंप्लीट पार्ट आपका जो इंटायर पार्ट है वो syllabus में आपके लिए रखा गया है। अब बात आती है कि इन सबको कवर कहां से करेंगे, थोड़ी और मैं बातचीत कर लेता हूं। जैसे आपको ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ना है, Transformation of sentences, active and passive भी पढ़ना होगा, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट narration यानी कि वोकैब में देखिए आपको अपोजिट, एंटोनिम, synonyms पढ़ने की जरूरत पड़ेगी, है ना। और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी है, Homonyms भी है, रीडिंग कंप्रहेंशन यानी कि एक आपको पैसेज भी मिलेगा, अनसीन पैसेज भी है और Notemaking है। तो यानी इतने टॉपिक हैं। और अभी अगर मान लीजिए मैं ये कहूं आपसे कि इतने पूरे टॉपिक आप कहां से पढ़ सकते हो, तो अगर आपको इतने पूरे टॉपिक पढ़ने हैं तो आपको इतने पूरे टॉपिक पढ़ने के लिए अगर एक बुक बताई जाए तो देखिए बुक तो वैसे मार्केट में कई सारी हैं, लेकिन जो अच्छी किताबें हैं खास करके इंग्लिश लेक्चररशिप के लिए जो ज्यादा हेल्पफुल हो सकती हैं, इवन वो जैसे यूपी टीजीटी पीजीटी के भी एस्पिरेंट्स होते हैं तो ग्रामर पार्ट वहां रहता है, तो वैसी ही बुक आपको जरूरत पड़ेगी। तो मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूं एक बुक, एक क्या मैं दो बुक आपको सजेस्ट कर सकता हूं। एक तो देखिए दोस्तों आपके लिए रैन एंड मार्टिन है। रैन एंड मार्टिन आपको एक बुक आपको नजर आती है। बाय द वे ये दोनों वर्जन में आती है और हमारा जो टेलीग्राम है उस पर पीडीएफ भी अवेलेबल है। इसका इसका पीडीएफ हम लोगों ने वहां पर डाल रखा है। अगर आप चाहें टेलीग्राम का हैंडल होगा हमारा at the rate grammar lovers, G R A double M A R grammar lovers, ये अपना जो है हमारा टेलीग्राम हैंडल है। अगर आप चाहें तो यहां से भी आप रैन एंड मार्टिन की जो बुक है और विद की आपको मिल जाएगी। तो रैन एंड मार्टिन की बुक ये हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों आती है, बेस्ट बुक मानी जाती है वैसे अगर देखा जाए। और इसमें थोड़ा सा जो लेवल होता है, लेवल काफी अच्छा होता है, बेहतर लेवल होता है इस बुक में। इसके बाद एक और बुक मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूं, एसपी बख्शी। अगर आप एसपी बख्शी अगर आप एसपी बख्शी भी खरीद लेते हैं तो ये भी आपके लिए एक बढ़िया ऑप्शन है। तो यानी एक बुक अगर आप ये वाली ले लेते हैं तो आपका ग्रामर का पार्ट लगभग पूरा हो जाता है। रहती है बात वोकैब की या opposites एंड ऑल पढ़ने की, तो देखिए ये वाला जो पार्ट है ये पार्ट थोड़ा सा लॉन्गर होता है, लेंदी होता है, आप ऐसा कह सकते हो। तो आपको इसके साथ साथ कुछ अदर सोर्सेज भी, जैसे ब्लैक बुक एंड ऑल है, तो वो भी आप अदर सोर्सेज भी ले सकते हो वोकैब पार्ट के लिए। डिपेंड करता है कि एग्जाम में वेटेज कितना रहता है आपके ग्रामर सेक्शन का। तो ये जो पूरा पार्ट है, और अगर हमारे जैसे कोर्सेज हैं तो कोर्सेज में ये पूरा का पूरा पार्ट आपको पढ़ाया जाता है, पूरा ग्रामर, वोकैब एंड ऑल, और सारी चीजें आपकी जितने भी टॉपिक हैं टॉपिक वाइज आपको क्लासेस भी हमारे कोर्सेज में, जो पेड कोर्स है तो पेड कोर्स में आपके लिए अवेलेबल रहेगा। तो अगर आप चाहेंगे तो आप इस number पर मैसेज करके वो भी जानकारी ले पाएंगे। ये number दिया हुआ है यहां पर, इस number पर आप मैसेज करके व्हाट्सएप पर अपना नाम और कोर्स का नाम डाल करके आप जानकारी ले सकते हैं आराम से।
अब आती है बात कि ये तो ग्रामर वाला सेक्शन हो गया। ग्रामर सेक्शन के बाद दोस्तों आता है लिटरेचर वाला सेक्शन। वैसे लिटरेचर की अगर मैं बात करूं तो लिटरेचर को समझना बहुत जरूरी होता है। लिटरेचर में जो सबसे बड़ी बात होती है वो ये होती है कि लिटरेचर को समझना बहुत जरूरी होता है। तो देखिए जो दूसरा पार्ट है Part-B, तो इसमें जो आपका सेक्शन है वो है लिटरेचर वाला, यानी कि लिटरेचर में क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्यों पढ़ना है। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं थोड़ा syllabus से बाहर की बात करना चाहूंगा, है ना, इसलिए मुझे syllabus से बाहर की बात करना है क्योंकि अगर मैं syllabus से बाहर की बात नहीं करूंगा तो थोड़ा समझा पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि दो तीन वीडियोज हैं जो अवेलेबल हैं मेरे ही यूट्यूब पर। अगर आप Literature Lovers के रेगुलर व्यूअर्स हैं तो आपने मे भी देखा भी होगा। जैसे आपको बेसिक्स पढ़ने हैं, एक मैंने वीडियो बनाया था यूट्यूब में बेसिक्स ऑफ english literature वाला। इस वीडियो को आप जरूर एक बार देखिएगा, आपको इससे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत कुछ समझने का मौका मिलेगा। Basically basics of english literature आपके तो बहुत अच्छे से तैयार होना चाहिए। बेसिक्स ऑफ english literature में कौन कौन से ऐसे सेक्शन होते हैं और क्या क्या होता है मैं आपको बता देता हूं। देखिए बेसिक्स ऑफ english literature में सबसे पहली बात तो आपकी हिस्ट्री होना चाहिए। History, terms, forms, figure of speech, stanzaic pattern, rhyme, है ना, तो इन चीजों के बारे में आपके पास जानकारी अच्छी वाली होनी चाहिए। अगर इन चीजों की जानकारी नहीं है तो दिक्कत हो सकती है आपको, है ना। तो जो बेसिक्स ऑफ english literature वाला एक मैंने वीडियो बनाया था उसमें मैंने बताया भी था कि किस तरह से क्या-क्या चीजें आपको पढ़नी चाहिए। जो हमारा कोर्स होता है तो देखिए हम बेसिक्स ऑफ english literature पढ़ाते जरूर हैं, वो हिस्ट्री हो, वो टर्म्स हो, वो फॉर्म्स हो, है ना। जैसे हिस्ट्री को आप मूवमेंट के साथ भी कनेक्ट करते हैं, यानी मूवमेंट, तो इनको पढ़ना बहुत जरूरी होता है। फिगर ऑफ स्पीच को समझना बहुत जरूरी होता है। ये बेसिक्स है english literature के। इसके बाद आते हैं दोस्तों आपके टॉपिक। देखिए अगर एक अच्छा लिटरेचर स्टूडेंट है तो सबसे पहले इस हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के बाद ये टर्म्स, फॉर्म्स और इसके बाद टर्म्स और फॉर्म्स के बाद वो figure of speech and all को, स्टेंजाइक पैटर्न को पढ़ लेता है, इसके बाद प्रोसीड करता है। तो देखिए आपको लिटरेचर में सबसे पहला जो पोर्शन है आपके लिए, तो ये पोर्शन है आपके लिए Fiction वाला, कि जैसे आपको Fiction पढ़ने की जरूरत है। Fiction का मतलब वही नॉवल वाला पार्ट। इसमें से देखिए Jane Austen का पढ़ना है Pride and Prejudice, कोई दिक्कत नहीं, आराम से पढ़ सकते हैं। Charles Dickens का आपको पढ़ना है टेल ऑफ टू सिटीज, ये भी बिल्कुल बहुत ही अच्छा नॉवल है, इसको हमें पढ़ने की जरूरत पड़ेगी।
और इसके बाद देखिए Indian राइटिंग में Anita Desai का Bye Bye Blackbird पढ़ना है हमें, है ना, और Khushwant Singh का The Portrait of the Lady guys, ये पढ़ने की जरूरत है। अब रही बात इनके पढ़ने के क्या सोर्सेज हो सकते हैं, जैसे बेसिकली जब हम अपने कोर्स में कवर करते हैं तो इन्हें किस तरह से कवर करते हैं, जैसे हम इसकी समरी, कैरेक्टर, इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स, है ना, और summary, character, important statement, theme और भी जो बैकग्राउंड है जो एग्जाम के ओरिएंटेड है या एग्जाम के लिए जरूरी पार्ट है, वो हम आपको कंप्लीटली प्रोवाइड करते हैं, पूरा का पूरा कंप्लीट प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। अब रही बात की अगर आपको जैसे सेल्फ स्टडी में है तो सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। देखिए जब आप क्लासेस ज्वाइन करते हैं, सेल्फ स्टडी में होते हैं, इसमें थोड़े डिफरेंसेस होते हैं। डिफरेंसेस बेसिकली ये होते हैं कि जब आप क्लासेस ज्वाइन कर लेते हैं तो आप रेगुलर होते हैं, एटलीस्ट आपने पे किया होता है तो आपको भी लगता है अरे यार कम, कम से कम मैंने पे किया है, मुझे देखने की जरूरत है, है ना। और साथ में डेली डेली जो बेसिस क्लासेस आती हैं तो उससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ता है, रिवीजन भी बढ़ता है, रेगुलरिटी भी बढ़ती है। लेकिन अगर आप सेल्फ प्रिपरेशन में हैं तो अगर आप चाहें तो गूगल सोर्सेस का सहारा ले सकते हैं बिना किसी बुक को परचेज किए हुए। अगर आप बुक परचेज करना चाहें तो बुक एक अरिहंत पब्लिकेशन की शायद आती है मार्केट में, काफी पहले मैंने ये बुक देखी थी, अभी का मुझे बिल्कुल नहीं पता कि अभी रिसेंट में मार्केट में अवेलेबल है या नहीं, लेकिन काफी पहले मैंने देखा था। तो बता दूं मैं आपको कि ये आपको पढ़ने की जरूरत है। जैसे तो आप गूगल से भी सर्च कर सकते हो Jane Austen Pride and Prejudice. देखिए बात ये होती है कि जब आप खुद पढ़ते हैं और किसी के पढ़ाने में डिफरेंस होता है, एक एक्सपीरियंस्ड टीचर जब आपको पढ़ाता है तो एटलीस्ट ये बता देता है कहां से आने की मतलब क्या संभावना है, क्या चीजें पूछी जाती हैं, किस तरह का पैटर्न होता है, ये सारी चीजें आपको वो टीचर बता देता है। लेकिन जब आप सेल्फ प्रिपरेशन में होते हैं तो थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, जैसे कैरेक्टर्स को अंडरस्टैंड करना, स्टोरी को याद रख पाना, वो सारी चीजें होती हैं। और ऑनलाइन बेनिफिट आजकल Online Classes का बहुत बड़ा है कि एटलीस्ट आप एक क्लास को जितनी बार चाहो उतनी बार देख ही सकते हो। तो यहां पर अगर देखें तो इन किसी भी वर्क को आप गूगल सोर्सेज से पढ़ सकते हो, मल्टीपल सोर्सेज मिल जाएंगे आपको गूगल में, किसी भी वर्क को पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी वर्क को आप गूगल सोर्स से पढ़ सकते हैं, उसका समरी, उसके कैरेक्टर, उसका एनालिसिस बिल्कुल पढ़ सकते हैं। लेकिन स्टिल अगर आपको लगता है कि नहीं मैं रेगुलर रहूं, अच्छा स्कोर करूं, तो फिर आप क्लासेस जरूर ले सकते हैं। Drama वाला जो सेक्शन आता है तो Drama वाले सेक्शन को देखिए। Drama वाले सेक्शन में आपको पढ़ना होगा जीबी शॉ का Arms and the Man, William Shakespeare का आपको टेम्पेस्ट और Hamlet पढ़ना है। और Indian की अगर मैं बात करूं तो Rabindranath Tagore का The Poet and Pauper और Gitanjali True Worship, ये आपको पढ़ने की जरूरत होगी इस पार्ट में। तो देखिए Drama में Arms and the Man, Tempest और Hamlet हैं, ये तीन ड्रामाज आपके हो गए। इसके बाद Poet and Pauper, Gitanjali, True Worship, तो ये गाइज आपको पढ़ने की जरूरत है। तो ये Indian राइटिंग है एक्चुअली में, और यहां पर जो आप देख रहे हैं तो ये Drama का पार्ट है, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं इनकी समरी एनालिसिस, क्योंकि देखिए जब लिमिट के वर्क होते हैं मान लीजिए जैसे कोई ऐसा आप एग्जाम दे रहे हैं उसमें लिमिट के वर्क है, मान लीजिए पांच वर्क प्रेस्क्राइब्ड है, तो क्वेश्चन जो होते हैं वो डीपली बन जाते हैं। अगर मान लीजिए कोई एग्जाम आप दे रहे हैं उसमें दो वर्क प्रेस्क्राइब्ड है तो वो डीपली होंगे, अगर दस वर्क प्रेस्क्राइब्ड है तो वो फिर नॉर्मल क्वेश्चन बन जाते हैं, मतलब अपर लेवल के शैलो, मतलब बहुत ही सरफेस लेवल वाले क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर क्वेश्चन थोड़ा डीप नेचर के रहते हैं और आपको समझना बहुत जरूरी होगा। और अगर आप इनके बारे में भी पढ़ना चाहो तो गूगल सोर्सेज ओपन सोर्सेज हैं, है ना, विकीपीडिया, स्पार्क नोट्स, बहुत सारी आपकी वेबसाइट्स हैं जहां से आप इनको पढ़ सकते हो, पूरी कोशिश करके आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद आता है दोस्तों Poetry का सेक्शन, Part-B यानी लिटरेचर ही चल रहा है अभी हमारा, और यहां पर आता है Poetry का सेक्शन। Poetry में कौन कौन सी आपको पोएम्स पढ़ने की जरूरत है, तो देखिए पीबी शैली का ओड टू स्काईलार्क पढ़ना है, यानी स्काईलार्क इनकी पढ़नी है हमें। Indian अगर देखा जाए पोएट्स में से तो सरोजनी नायडू का The Broken Wings पढ़ना है, Rabindranath Tagore को song number one of Gitanjali and Wordsworth के, वर्ड्सवर्थ की अगर देखा जाए, ये ब्रिटिश राइटर हुए आपके, तो इनका I wandered lonely as a cloud, यानी कि हमें क्या पढ़ना है वर्ड्सवर्थ का I wandered lonely as a cloud, ये एक पोएम है, है ना, तो इस पोएम को पढ़ना है। विलियम वर्ड्सवर्थ के the world is too much with us को पढ़ना है, टेबल टर्न को पढ़ना है, द सॉलिटरी रीपर को पढ़ना है, तो यानी कि ये वर्क आपको पढ़ने की जरूरत पड़ने वाली है। इसके बाद रॉबर्ट फ्रॉस्ट की तरफ अगर आप देखें तो इनका है after apple picking, the road not taken, stopping by woods on snowy evening, तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट को भी आपको पढ़ने की जरूरत पड़ने वाली है। तो ये आपको पार्ट पढ़ना होगा Poetry सेक्शन में। इसके बाद रॉबर्ट ब्राउनिंग का भी एक वर्क है द लास्ट राइड टुगेदर, जिसे आप लाइन बाय लाइन पढ़िए। देखिए जब Poetry पढ़ी जाती है तो कोशिश किया जाता है कि लाइन बाय लाइन हम लोग पढ़ें। अगर लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं तो उसका एक अलग इंप्रेशन होता है, और जब हम बिल्कुल शॉर्ट में समरी में दस मिनट पांच मिनट वाला पढ़ लेते हैं, देखिए उसका बहुत ज्यादा यूज नहीं होता। आपको इनको डिटेल और थोड़ा डेप्थ में पढ़ने की जरूरत होती है, एग्जाम पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए, और उसी अकॉर्डिंग हम लोग पढ़ाने का भी काम करते हैं। तो Poetry सेक्शन बडीज ये है आपका बच्चा पार्टी, तो ये आपको पढ़ने की जरूरत है। इसके बाद आता है आपका प्रोज सेक्शन। तो प्रोज सेक्शन में क्या-क्या पढ़ेंगे आप? प्रोज सेक्शन में जैसे फ्रांसिस बेकन का ऑफ स्टडीज आपको पढ़ना है, ऑफ फ्रेंडशिप आपको पढ़ना है, विलियम हैजलिट का पढ़ना है आपको फादर्स लेटर, विलियम हैजलिट वाला ये पढ़ेंगे, यानी ये एसे का पार्ट हो गया जिसे हम लोग कह सकते हैं नॉन Fiction. चार्ल्स लैम्ब आपको पढ़ना है ड्रीम चिल्ड्रन अ रेवरी, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है। Indian की अगर आप बात करें तो आपको जवाहरलाल नेहरू का टीन एज पढ़ने की जरूरत है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया पढ़ने की जरूरत होगी, और नीरज सी चौधरी का माई मदर गाइड्स ये पढ़ने की आपको जरूरत होगी। इसके बाद यानी कि ये तो नॉन Fiction वाला पार्ट है, नॉन Fiction भी आप गूगल सोर्सेज से सर्च कर सकते हो, कोर्स लेंगे तो आपको कोर्स में भी ये पूरे के पूरे वर्क पढ़ाए जाएंगे, साथ में इनका पीडीएफ नोट्स भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा।
फिगर ऑफ स्पीच आपको पढ़ने की जरूरत होती है, जो मैं शुरू में ही आपको बताया मैंने कि आपको बेसिक्स पढ़ने की जरूरत होती है, बेसिक्स ऑफ english literature. तो जैसे आपको फॉर्म्स ऑफ Poetry भी पढ़ना है, किस किस टाइप की Poetry होती है, फिगर ऑफ स्पीच कौन कौन से फिगर ऑफ स्पीच है, उनके यूजेस, उनके एग्जाम्पल समझने की जरूरत होती है, है ना। देखिए फिगर ऑफ स्पीच में यहां पर दिया है कि सिमिली, मेटाफर, पर्सोनिफिकेशन, पैराडॉक्स और आयरनी पढ़ना है आपको। और अगर फॉर्म्स ऑफ Poetry की मैं बात करूं तो आपको सोनेट, ओड, लिरिक, एलिजी और सटायर पढ़ने की जरूरत पड़ेगी, ठीक। इसी तरह Indian राइटिंग भी यहां पर कुछ दी हुई है। तो जैसे शॉर्ट स्टोरीज में हम क्या-क्या पढ़ेंगे, R K Narayan, Swami and friends, ये तो इनका पूरा मतलब नॉवेल ही है समझ लीजिए, है ना। एक नॉवेल है द गाइड, तो गाइड को भी पढ़ने की आपको जरूरत पड़ेगी। मुल्क राज आनंद जी के द लॉस्ट चाइल्ड को आपको पढ़ना है। यानी ये वर्क आपको पढ़ने की जरूरत पड़ेगी, यानी ये आपका syllabus ही है, ठीक, यही आपका syllabus है। अब इसमें अगर आप जितना बढ़िया से पढ़ लेंगे ग्रामर और लिटरेचर मिला करके, जितनी अच्छी स्कोरिंग उतनी अच्छा मतलब आपको आउटकम मिलने वाला है। तो ये हुआ दोस्तों आपका complete entire syllabus MP grade 1 का, है ना। और इसी syllabus को आपको पढ़ने की जरूरत पड़ती है। अब रही बात, मैं आप सभी को बता दूं कि जैसे मान लीजिए कि अगर हमारे कोर्स हैं तो हमारे कोर्सेज में आपको क्या-क्या मिलने वाला है, थोड़ा सा मैं आपको ब्रीफ में बता देता हूं, ठीक है। जैसे जो लिटरेचर का पूरा पार्ट है, ग्रामर का पूरा पार्ट है, ये आपको पूरा मिलेगा हमारे कोर्स में। मैंने जैसा कि बताया कि कोर्स की जानकारी के लिए आपको इस number पर मैसेज करने की जरूरत है, है ना। इस number पर अगर आप मैसेज करेंगे आपको पूरी कोर्स की जानकारी आ जाएगी, पूरा डिटेल आ जाएगा। अब मैं आपको बता दूं कि इसमें क्या-क्या जैसे आपको मिलेगा, तो देखिए जो आपको क्लासेस मिलेंगी वो लाइव क्लासेस होंगी, है ना। अगर आप लाइव नहीं देख पाते तो आप रिकॉर्डेड देख सकते हो, ठीक है। लाइव नहीं देख पाते तो आप रिकॉर्डेड आराम से देख सकते हो, जब आपका मन करे तब आप देखिए, और जितनी टाइम आपका देखने का मन करे उतनी टाइम आप देखिए। लाइव मिस कर दिया, रिकॉर्डेड देख लीजिए, कितनी भी बार देखिए, कभी भी देखिए। मान लीजिए कोर्स आप बीच में ज्वाइन करते हैं, तो अगर आप जैसे कोर्स स्टार्ट हो चुका है आप बीच में ज्वाइन करते हो, जो कोर्स हो चुका होगा वो रिकॉर्डेड मिलेगा, जो होगा वो लाइव मिल जाएगा आपको, करेक्ट, बिल्कुल कोई दो राय नहीं है इसमें, समझ गया। इसके बाद देखिए आपको जो पढ़ाया जाएगा उसका आपको पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा। देखिए पीडीएफ जरूर प्रोवाइड करते हैं हम लोग, लेकिन फिर भी मैं एक बात आपसे कहना चाहूंगा, लिखने की आदत आपको नहीं छोड़नी। देखिए चाहे कितना भी पीडीएफ आपको मिल जाए, लेकिन लिखते रहना है, है ना। चाहे थोड़ा थोड़ा पेन चलाइएगा, लिखते जरूर रहिएगा, इससे आपको ही बेनिफिट मिलेगा। पीडीएफ मिलेगा, साथ में आपको दोस्तों डाउट सेशन मिलते हैं कि जैसे मान लीजिए अगर आपका कोई डाउट है तो आप डाउट पूछ सकते हैं क्लास में। जब तक आपकी लाइव क्लास है तब आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, है ना। तो लाइव क्लास में आइए, डाउट पूछ लीजिए, लास्ट में पूछे, ऐसा नहीं कि मतलब बीच में ही पूछ लिया। तो आप जैसे क्लास एंड होने वाली हो, 10 मिनट लास्ट का बचा हो, तो आप अपने डाउट पूछ सकते हैं। वैसे मैं आपको बताऊंगा मिनिमम डाउट रहेंगे आपको पढ़ने के बाद, क्योंकि हमें पता होता है कि भाई कहां पर दिक्कत है, कौन सा डाउट हो सकता है। तो वो दोस्तों आपको बता दूं कि पूरा डाउट सेशन भी आपके लिए मिलता है। इसके बाद देखिए जो सही जैसे आपको पूरा जो syllabus हमने पढ़ा दिया, तो पूरा syllabus पढ़ाने के बाद आपके टेस्ट, देखिए हर एक टॉपिक वाइज टेस्ट लेना थोड़ा सा कमजोर पड़ जाता है। जब पूरा पढ़ लो उसके बाद टेस्ट दो, उसका अलग ही आनंद होता है। तो आपको इसमें हम लोग टेस्ट भी इंक्लूड करते हैं, और अगर लगा कि मिडिल टेस्ट लेने की जरूरत है बीच में, तो बीच में भी टेस्ट आपके लिए अवेलेबल हो जाएंगे। ठीक है, यस। तो आपको इसमें मिलने वाली है classes, PDF, doubt session, test आपको मिलने वाला है, और भी बाकी जो फैसिलिटीज हो, जैसे आप क्या वीडियो डाउनलोड करके देख सकते हो, ऑफलाइन देख सकते हो, बिल्कुल आप देख सकते हैं आराम से अपने टाइम पर, नो इशू के साथ। अब रही बात कि इस कोर्स का चार्ज क्या रहेगा, चार्ज दोस्तों आपके लिए मिनिमम रहेगा। मिनिमम चार्जेस में हम लोग आपको मैक्सिमम बेनिफिट देने की पूरी कोशिश करेंगे। और ये बता दूं मैं आपको किस बात की गारंटी रहती कि पूरा कोर्स आपका कवर अप किया जाएगा। जिस विश्वास के साथ आप literature lovers the name of trust के साथ जुड़ेंगे, उसी विश्वास के साथ आप जाएंगे। बस जल्दी में नहीं रहना होता है, पढ़ने के लिए जरूरी होता है एफर्ट को पुट करना। टीचर को टाइम दीजिए, खुद टाइम लीजिए, आराम से पढ़िए, स्लोली पढ़िए, लेकिन जीतने के लिए पढ़ने की जरूरत होती है। तो ये सारी चीजें आपको मिलेंगी हमारी क्लासेस में, ठीक। बाकी अगर इसके रिगा-, इसके बाद भी अगर आपका कोई और भी डाउट होगा तो जब आप इस नंबर पर मैसेज करोगे तो आपको इसमें से पूरी जानकारी आ जाएगी, और जानकारी के साथ साथ फिर आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, आराम से पढ़ सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशन को। तो बस आज के वीडियो के लिए मेरी तरफ से इतना ही, और फिर से मिलूंगा मैं आपसे अगली क्लासेस में। तब तक के लिए नमस्कार, रखिएगा अपना ख्याल और मुस्कुराते रहिएगा। अगर आप नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, आपके लिए यूजफुल इंफॉर्मेशन हमेशा आती रहती है और आगे भी आती है और आती रहेगी, है ना। So thank you so much, और अब आप इंजॉय कीजिए, अपना ख्याल रखिए, और आपकी तैयारी के लिए आपको मेरी तरफ से गुड लक। क्योंकि देखिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो मेरे साथ ट्यून रहिएगा, थोड़ा बहुत जरूर आपकी हेल्प करता रहूंगा यूट्यूब पब्लिक प्लेटफॉर्म के थ्रू भी। So thank you so much, bye, take care और अपना ख्याल रखिएगा।